हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाने जा रहे हूँ सुखे काले चने जो के स्पैशली नवराद्री में बनाए जाते हैं यह हमने एक बाउल चने ले लिये हैं जिसको हमने पाँच्छे गंटे पहले जो है भीगों के रख दिया था और यह अच्छे से भीग गए हैं और इसके बा माच विसल आने तक मीडियम फ्लिम पर पका लेंगे इसको हम और यह हमने ले लिए हैं दो मीडियम साइज के टमाटर जिसको हमें कट करके मिक्सिंग जर में डालके ग्रैंड कर लेना है और यह हमारे चने पख गए हैं इसके गैस निकल गई है अभी हम इसको चैक कर लेते ह एक चमच गरम मसाला और आधी चमच लाल मिर्श पाउदर इसके बाद हमें पानी ले लेना है और इसको थोड़ा गाड़ा सा घूल बना लेना है यह देखिए इस तरह का घूल बनाएंगे हम टामाटर की भी प्यूरी बना के तयार कर लिए तो इधर कड़ाई गरम हो गई इस पे हमें दो बड़े चमच तेल डाल देंगे एक चोटा चमच जीरा डाल देंगे और एक चमच बारी कटी भी अद्रक डाल देंगे अद्रक को थोड़ा सा बून लेंगे और फिर इसमें एक चमच कसूरी मेथी डालेंगे कसूरी मेथी पी थोड़ी सी फ्राय हो जाए उसके बाद हम इसमें ये मसाली का घूल डाल देंगे इसको हमें लगातार चलाते हुए लगबग 2 मिनट तक पकाना है ताकि नीचे से लगना जाए और ये तेल छूट जाए इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी इसको भी हमें चलाते रहना है फुल फ्लेम और तब तक पकाना है जब तक कि किनारों से तेल अलगना हो जाए ये देखिए मसाला अच्छे से पग गया है अभी इसमें चने डाल देंगे ये देखिए चने में सिर्फ इतना सा पानी बचा है आप चाहें तो इसको इसमें आड कर सकते हैं और चाहें तो अब आपकर और ये हमारी व्रत स्पेशिल चने बनकर दयार हो गए है तो आप भी इस तरह से चने बनाएए और मुझे कॉमेंट सेक्षिन में बताएए कि आपके चने कैसे बने वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और अगर मेरी चैनल पे नए है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब गीजी फ्रेंज थैंक यवार वाचिंग।